Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे एक बार बता नहीं सकते थे क्या, एक बार वो पूछ नहीं सकता था क्या, एक बार वो देख नहीं सकती थी क्या, एक बार वे मुझसे बात कर नहीं सकते थे क्या। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले कुडंट यानी कि could not आता है। ये could can की पास्ट फॉर्म है गाइस, क्योंकि ये सेंटेंसेस पास्ट टेंस में बने हैं। इनकी एंडिंग हो रही है सकता था, सकती थी या फिर सकते थे से। इसके बाद सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है और लास्ट में वंस आता है, जिसका मतलब होता है एक बार। लिख रहे हैं तो इतना ध्यान रखेंगे कि कंप्लीट सेंटेंस को लिखने के बाद लास्ट में क्वेश्चन मार्क ज़रूर लगाएंगे। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। एक बार बता नहीं सकते थे क्या? Couldn't you tell me once? Couldn't you tell me once? एक बार वो पूछ नहीं सकता था क्या? Couldn't he ask once? Couldn't he ask once? एक बार वो देख नहीं सकती थी क्या? Couldn't she see once? Couldn't she see once? एक बार कोशिश नहीं कर सकते थे क्या? Couldn't you try once? Couldn't you try once? एक बार वे मुझसे बात कर नहीं सकते थे क्या? Couldn't they talk to me once? Couldn't they talk to me once? अब एक सेंटेंस आपके लिए, एक बार सुन नहीं सकते थे क्या? इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।